स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel civil Guruji में, जिसमें बात करते हैं हम कंप्लीटली सिविल इंजीनियर्स के बारे में। दोस्तों आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आए हैं आप लोगों के लिए, जिसमें हम बात करेंगे Rate Analysis की। देखिए Rate Analysis एक इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए हो जाता है कि कहीं पर उसके हमें डिटेल डाटा नहीं मिलता, लेकिन आज दोस्तों मैं आप लोगों के लिए एक एक्सेल शीट लेकर आया हूं जिसमें आप put the value get the answer करना तो सीखोगे, साथ में एक्सेल शीट को बनाना सीखोगे। और एक्सेल शीट डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक जाकर देखेंगे आप तो आप वहां से एक्सेल शीट को डाउनलोड करके सीख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो को कंटिन्यू देखना पड़ेगा आपको, तभी आप सीख पाएंगे वो एक्सेल शीट को बनाना और एक्सेल शीट को कैसे आप ऑपरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ में इस वीडियो को इतना ज्यादा शेयर करो, तभी मैं Rate Analysis के और वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा। टारगेट रखता हूं आप लोगों के लिए 1000 लाइक्स का। 1000 लाइक यदि आप इस वीडियो पर लाते हैं अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करवा के इस वीडियो को, तो इस वीडियो के बाद मैं Rate Analysis के कंप्लीट वीडियोस आप लोगों के लिए लेकर आने वाला हूं।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पर ओपन किया एक bill of quantity का फॉर्मेट। इस bill of quantity के फॉर्मेट में जो मैंने फर्स्ट सीरियल नंबर लिया है ये है साइट क्लीनिंग के लिए। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, surface dressing of the ground including removing vegetation and inequalities not exceeding 15 centimetre deep and disposal of rubbish lead up to 50 metre and lift up to 1.5 metre. और सभी तरह की soil के लिए यहाँ पर साइट क्लीनिंग मैं कर रहा हूँ, मतलब किसी भी तरह की यहाँ पे soil के लिए मैं एक Rate Analysis आप लोगों को बनाकर दिखाऊंगा किस तरह से बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने क्वांटिटी फॉर एग्जांपल 645 स्क्वायर मीटर का मेरे पास प्लॉट है, मतलब मुझे bill of quantity में मिला कि 645 स्क्वायर मीटर का एक प्लॉट है, उसका रेट कैसे डिसाइड करें अपने कॉन्ट्रैक्टर के लिए, कॉन्ट्रैक्टर को कितना पैसा हम प्रोवाइड करेंगे। मान लीजिए आपको अपने कॉन्ट्रैक्टर को पैसा देना है, कॉन्ट्रैक्टर को बिल पे करना है, कितने रुपए बिल पे करें, उसका रेट क्या क्या होगा, उस रेट को कैसे निकालते हैं, एक Excel Format में आप लोगों को सिखाने वाला हूं इस वीडियो में, जिसमें आप कंप्लीटली जान पाएंगे कि कैसे आप किसी भी प्लॉट का साइट क्लीनिंग का कितना भी एरिया हो, बस आपको वैल्यूज पुटअप करनी है और यहाँ पे आंसर ऑटोमेटिकली निकल के आएगा। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं 100 स्क्वायर मीटर का एक प्लॉट है जिसका रेट आया है इक्कीस सौ बारह रुपये छियासी पैसे, लेकिन मैं अब इसको कर देता हूँ 500 स्क्वायर मीटर, तो देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया दस हजार पांच सौ चौंसठ रुपए इकतीस पैसे। इसमें यह भी बताऊंगा मैं आपको कि किस चीज की क्वांटिटी आपको चेंज कर सकते हैं, किस चीज का रेट चेंज कर सकते हैं आप, बेलदार क्या होता है, कुली क्या होता है, उसका वर्क डन क्या होता है, उसकी एफिशिएंसी क्या है, वो कंप्लीटली इस वीडियो में आप लोग जान पाएंगे। और आप लोगों को जैसा कि पता है अपने कोर्स में कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स हो गया, GURUJI का ज्ञान जो कोर्स है, उसमें सभी में क्वांटिटी सर्वे Rate Analysis का पार्ट तो रखा ही हमने, लेकिन यूट्यूब पे भी मैं कोशिश करूंगा Rate Analysis के पार्ट यहाँ पे अपलोड कर सकूं। यदि आपको इसके बारे में और डीपली नॉलेज चाहिए तो नॉलेज के लिए आप लोगों के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स और GURUJI का ज्ञान कोर्स में हम लोगों ने क्वांटिटी सर्वे और Rate Analysis पार्ट को इंक्लूड किया है। तो आइए दोस्तों अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि surface dressing of the ground including removing vegetation and inequalities not exceeding 15 centimetre deep and disposal of rubbish lead up to 50 metre and lift up to 1.5 metre all kind of soil के लिए मैं बात कर रहा हूं यहाँ पर।
देखिए यहाँ पर दो आपके लिए लेबर दिए गए हैं, ये क्योंकि काम करना है हमको, Surface dressing करनी है, मतलब साइट क्लीनिंग करनी है हमको। देखिए बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का फर्स्ट स्टेप होता है साइट क्लीनिंग। जितने लोग कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स में जुड़े हुए हैं उन लोगों को पता है साइट क्लीनिंग के बारे में कंप्लीटली कि क्या होता है साइट क्लीनिंग, क्यों जरूरी है साइट क्लीनिंग, वो मैंने आप लोगों को कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कोर्स के एस्टिमेशन पार्ट में आप लोगों को सिखा चुका हूँ। अब देखिए यहाँ पर लिखा है लेबर। लेबर दो तरह के लेबर लगते हैं यहाँ पे, बेलदार और कुली, दोनों का वर्क लगभग सेम है लेकिन थोड़ा सा अलग होता है। तो दोस्तों आप समझिए यहाँ पे बेलदार का काम, देखिए बेलदार का काम रहेगा जो साइट है हमारी, साइट को क्लीन करना, मतलब साइट पे जो घास है, साइट को जो साफ करना है, उसमें vegetation है, छोटी छोटी झाड़ियां हैं, उनको साफ करना। उसका जो कॉफिशिएंट और एफिशिएंसी की वैल्यू होती है, देखिए वो होता है सौ स्क्वायर मीटर 1.97 डे में। मतलब एक काम है जो कि है सौ स्क्वायर मीटर का प्लॉट, उसको करने में उसको 1.97 डे लग रहे हैं। बहुत सारे इंजीनियर्स होते हैं उनको प्रॉब्लम होती है ये वैल्यू समझने में, तो उन लोगों के लिए आज आसान कर दिया मैंने। देखिए यहाँ पर एक फॉर्मूला लगाया है, आपको मैंने क्लिक किया, फॉर्मूला बार में आप लोग देख पा रहे हैं 100 डिवाइड बाय 1.97। देखिए वर्क, वर्क डन कितना है 100, कितनी एफिशिएंसी उसकी 1.97, डिवाइड कर दिया तो आंसर आया 50.7614 स्क्वायर मीटर पर डे। अब तो आप आसानी से समझ लिया आप लोग कि एक दिन में वो कितना काम करेगा, पचास दशमलव सात छह एक चार स्क्वायर मीटर वो प्लॉट को साफ कर सकता है। कौन? एक सिंगल बेलदार। यहां पर बात करूं मैं कुली की, तो देखिए कुली मतलब कि जो हमने प्लॉट को साफ किया है, उस साफ करने में जितना भी हमारा rubbish मटेरियल है, डिस्पोजल मटेरियल है, उसको बाहर फेंकवाना अपनी साइड से, वो काम रहेगा कुली का। तो यहाँ पर 100 स्क्वायर मीटर 1.29 में, मतलब 100 स्क्वायर मीटर काम करने में कितना टाइम लग रहा है उसको, 1.29 डे लग रहे हैं। तो एक दिन में कितना कर सकता है वो काम, 77.5914। कैसे निकाला मैंने? वर्क डन, वर्क डन कितना है 100 स्क्वायर मीटर, एफिशिएंसी कितनी है 1.29, डिवाइड कर दिया तो आंसर है 77.5194 स्क्वायर मीटर काम कर रहा है एक दिन में केवल ये काम है इसका। तो दोस्तों ये तो मैंने आप लोगों को डिटेल में बताया बेलदार और कुली के बारे में। अब देखिए यहाँ पर कैसे ये काम करता है हमारी एक्सेल शीट। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा 100 स्क्वायर मीटर, 100 स्क्वायर मीटर का काम कितना है 1.97। तो देखिए क्वांटिटी में बेलदार की क्वांटिटी 1.97 है और कुली की क्वांटिटी 1.29, यहाँ पर जो 1.29 है। अब यहाँ पर मान लीजिए मैंने जो रेट लिए हैं, रेट लिए मैंने according to central public work department के अनुसार जो निर्धारित किए गए हैं बेलदार और कुली के लिए पाँच सौ अट्ठावन रुपये सेम रेट यहाँ पर निर्धारित किया है लगभग। तो यदि आपके मान लीजिए जहां आपकी साइट है और आपके कॉन्ट्रैक्टर को आपको पैसा पे करना है, तो आपको तो पता रहेगा बेलदार का पैसा कितना जाता है, कुली का कितना जाता है। जैसे मैं अगर बात करूं कि महाराष्ट्र हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया या और भी राज्य हो गए, तो सब में अलग-अलग फ्लक्चुएट करती है वैल्यू। अब दिल्ली में हो सकता है ये वैल्यू ज़्यादा करे, यूपी में हो सकता है थोड़ा कम हो, बिहार में और कम हो, डिपेंड करता है हमारी एरिया के हिसाब से। तो मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल ये मैंने ढाई सौ कर दिया इधर, तो देखिए क्या फर्क पड़ेगा, ऑटोमेटिकली सभी आंसर चेंज हो गए यहाँ पर। क्यों? क्योंकि मैंने इसमें फॉर्मूला ऐसे पुट करे हैं कि यहाँ पर ये आप लोगों के चेंज हो जाए। तो आप लोगों को मेहनत नहीं करनी, सभी मेहनत छोड़नी आपको किसके ऊपर, इस फॉर्मेट के ऊपर। ये फॉर्मेट बनाना सिखाऊंगा बिल्कुल मैं इस वीडियो में, और इस फॉर्मेट को आप यूट्यूब से डाउनलोड भी कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक जाकर जल्दी से देखिए कि इसके लिए एक लिंक रहेगा, लिंक पे जाके आप क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड इजीली हो जाएगा और आप यहाँ पे वैल्यूज को चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे बेलदार डे की क्वांटिटी है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर लिखा है नाइन सेवन। तो देखिए मैंने क्या फॉर्मूला लगाया है यहाँ पर कि मैंने इसको एक स्क्वायर मीटर के लिए कर दिया तब्दील। देखिए एक, क्योंकि यहाँ जो क्वांटिटी सौ स्क्वायर मीटर के लिए, एक स्क्वायर मीटर के लिए कितना हो जाएगा zero point zero one nine seven. और ई फोर, देखिए ई फोर क्या है, ई और फोर, तो मतलब हंड्रेड जो required area of the plot है मैंने उसको क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया। अब जब भी मैं एरिया ऑफ प्लॉट को यहाँ पे चेंज करूंगा तो ऑटोमेटिकली क्वांटिटी भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अब इसके बाद सेम यहाँ पर आप देखेंगे कुली की क्वांटिटी, तो कुली की क्वांटिटी भी एक स्क्वायर मीटर के लिए कितनी होगी, जैसे 100 स्क्वायर मीटर के लिए वन, वन पॉइंट टू नाइन है तो यहाँ पर zero point zero one two nine यहाँ पे क्वांटिटी हो गई, मल्टीप्लाई कर दिया ई फोर, ई फोर क्या है, required area of the plot जो कि स्क्वायर मीटर में, उससे कर दी मल्टीप्लाई। जब भी मैं यहाँ पर वैल्यू चेंज करूंगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्वांटिटी चेंज हो जाएगी। एक चीज समझिए, यहाँ पर मैंने आप लोगों को हाईलाइटेड सेल्स दिए, हाईलाइटेड सेल्स इसलिए कि यहाँ पर आप वैल्यूज चेंज कर सकते हैं जितनी भी जगह मैंने हाईलाइटेड सेल्स दिए हैं। अब मान लीजिए यहाँ पे पाँच सौ अट्ठावन लिखा हुआ है, मैंने यहाँ पर कर दिया तीन सौ रुपये, तो देखिए ऑटोमेटिकली चेंज हुआ। क्यों चेंज हुआ? क्योंकि यहाँ पे मैंने फॉर्मूला क्या लगाया, देखिए अमाउंट के अंदर मैंने फॉर्मूला लगाया यहाँ पे एफ सेवन जी सेवन। देखिए एफ सेवन क्या है आपकी क्वांटिटी, जी सेवन क्या है आपका rate, quantity multiply rate that is called amount, तो यहाँ पे अमाउंट आ गया। इसी तरह से मैंने यहाँ पे कुली के अंदर लगाया। अब टोटल के अंदर क्या करा मैंने, ये जो बेलदार का रेट आया था और कुली का रेट आया, दोनों को एड ऑन कर दिया। अब इसके बाद जो भी हम काम ले करते हैं, किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन का वर्क रहेगा, उसमें एक परसेंट का वाटर चार्जेस हमको देना पड़ता है। तो हमने क्या किया यहाँ पर इक्वल्स टू यहाँ पे फॉर्मूला लगाया एच नाइन। देखिए एच नाइन मतलब जो ऊपर वाला टोटल आंसर आया था उसमें मल्टीप्लाई कर दिया एक परसेंट का, तो एक परसेंट क्या हो गया यहाँ पे वाटर चार्ज ऐड हो गया। अब फिर से अगेन टोटल किया, ये जो टोटल आया था this plus this that is this, तो यहाँ पर टोटल कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर पंद्रह परसेंट मैंने C P and O H लिया। देखिए C P and O H मतलब कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट एंड ओवरहेड। देखिए ओवरहेड क्या होता है, कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट तो आप जानते हैं, ओवरहेड होता है overhead cost are all those indirect cost like labour cost, rent जो आपको साइट का रेंट होगा कुछ, travel expenditure, utilities, communication bill, supplies, advertising, insurance, accounting, legal fees etcetera. मतलब और जो भी काम रहेंगे कॉन्ट्रैक्टर को, इसके अलावा कि एक्सपेंडिचर होता है किसी तरह का, लेबर को लाना ले जाना या टूल्स वगैरह होंगे। साढ़े सात परसेंट हम कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट के लिए और साढ़े सात परसेंट ओवरहेड कॉस्ट के लिए। अब मान लीजिए बहुत सारे इंजीनियर्स कहेंगे सर आप तो इसमें पंद्रह परसेंट ले रहे हैं लेकिन हमने दस परसेंट जाना है कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट, बिल्कुल दस परसेंट आप ले सकते हैं। जो साइट पर एक्चुअल होता है वो दस परसेंट ही लिया जाता है कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट, उसी के अंदर ओवरहेड भी इंक्लूड रहता है। लेकिन जो मैंने Rate Analysis के लिए नॉर्म्स फॉलो किए हैं वो सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट के आधार पर मैं आप लोगों को सिखा रहा हूं यहाँ पे। तो पंद्रह परसेंट यहाँ पे कॉस्ट क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो जो टोटल आया उसमें मैंने क्या करा, पंद्रह परसेंट देखिए मल्टीप्लाई कर दी पंद्रह परसेंट की, जो कि ऐड हो गया two seventy five point five nine. अब ग्रैंड टोटल में मैंने this total plus fifteen percent C P and O H मैंने ऐड कर दिया, तो इतना रुपए मेरा आंसर आ गया। तो दोस्तों अब हम जानते हैं कि इस चीज को हम कैसे अब यूज कर सकते हैं अपने bill of quantity बनाते टाइम। देखिए bill of quantity जब हम बनाते हैं तो हम गवर्नमेंट एसओआर को फॉलो करते हैं। अगर गवर्नमेंट प्रोजेक्ट होगा तो गवर्नमेंट एसओआर फॉलो होगा। लेकिन मान लीजिए मुझे एक प्राइवेट घर बनाना है किसी का और उसमें कॉन्ट्रैक्टर का ये देखना है कि कितना खर्चा आएगा, या टेंडर भरते टाइम मुझे पता होना चाहिए कितना खर्चा आता है, तो मुझे rate analysis मार्केट रेट के अनुसार भी पता होना चाहिए, जब भी तो मैं कोट कर सकता हूं किसी रेट को। तो यहां पर आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्प होने वाली है। और साथ में देखिए, मान लीजिए मैंने एक bill of quantity बना रहा हूं जिसमें 645 स्क्वायर मीटर का प्लॉट है। अब उसका एक स्क्वायर मीटर करने में कितना रेट आएगा, तो मैं क्या करूंगा, लिखा मैंने 1 स्क्वायर मीटर और 1 स्क्वायर मीटर लिखते ही 21.129, मैंने 3 डेसिमल तक इसको लिया है, यहाँ पर 21.129। एग्जैक्ट कैलकुलेशन के लिए 3 डेसिमल या 4 डेसिमल तक ले सकते हैं आप इसको, लेकिन जो फाइनल अमाउंट आता है उसमें आप 2 डेसिमल ले सकते हैं। तो equals to quantity multiply by rate, that is called bill of quantity, that is called amount. यहां पर निकल गया तेरह हजार छह सौ अट्ठाईस रुपए यहां पे हमारे निकल के आए हैं, जिसको मैं यहां पर क्या कर दूंगा, डेसिमल डिक्रीज कर देता हूं इधर से। तो तेरह हजार छह सौ अट्ठाईस रुपए यहां पे हमारा बिल बना है किसका, surface dressing का। अब जब मैं टेंडर के लिए जाऊंगा तो मैं कोट कर सकता हूं इजीली कि तेरह हजार छह सौ अट्ठाईस रुपए में मैं यहां पे काम कर सकता हूं कंप्लीट। अब देखिए यहां पर क्या करेंगे हम, हम लिख देंगे यहां पे 645 स्क्वायर मीटर। तो देखिए तेरह, इसको भी मैं डेसिमल पहले डिक्रीज कर देता हूं, तो आप लोग देखेंगे तेरह हजार छह सौ अट्ठाईस सेम जो हमारा यहाँ पे आया रेट, वही हमने रेट यहाँ पर फॉलो किया है। दोस्तों rate analysis इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि हमारे estimation part, bill of quantity part, यहां तक कि हमें टेंडर भरते टाइम, कोट करते टाइम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस पड़ जाती है, क्योंकि एक एक चीज का हमें rate analysis पता होना चाहिए। एक एक आइटम का rate analysis होता है कि एक्सकवेशन का आइटम होगा उसका rate analysis, सैंड फिलिंग का rate analysis, पीसीसी का rate analysis, आरसीसी का rate analysis, ब्रिक वर्क का rate analysis. अब ब्रिक वर्क में भी 100 एमएम का rate analysis डिफरेंट होगा। तो ये सब rate analysis जानना बेहद जरूरी है हम लोगों के लिए। तो ऐसे ही और वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। कंप्लीटली इस चीज के लिए मैं एक कोर्स लेकर आ रहा हूं जिसमें क्वांटिटी सर्वे rate analysis आप लोगों के लिए कंप्लीट रहेगा। अभी जो कोर्सेज अवेलेबल हैं Civil Guruji वेबसाइट और Civil Guruji एप्लीकेशन में, आपको किस तरह के कोर्सेज वहां पर सिखाए जाते हैं, तो ये सब स्किल्स एक सिविल इंजीनियर के अंदर होनी चाहिए। तो ऐसे ही स्किल्स के ऊपर मैं वीडियोस लाता रहूंगा आप लोगों के लिए। तो बने रहिए Civil Guruji के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
करना है खास तो चलो हमारे साथ, करना है खास तो चलो हमारे साथ, सिविल की बात GURUJI के साथ।